Hello everyone, math teacher में आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे physics Honours Part-2 का जो पेपर 3 एंड पेपर 4 का जो Syllabus है उसको आज हम लोग इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से जानेंगे। तो चलिए बिना समय नष्ट करते हुए हम लोग चलते हैं अपने Syllabus पे। तो चलिए चलते हैं। सबसे पहले हम लोग पेपर 3, जो यहाँ पे Physics Honours पेपर 3 जो आपका है, तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग फुल मार्क्स देखेंगे। फुल मार्क्स आपको 75 मार्क्स का एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा। और समय की यहाँ पे हम लोग बात करें तो समय आपको 3 आवर्स यानी 3 घंटे आपको दिए जाएंगे। और चलिए हम लोग यहाँ पे अपना इंस्ट्रक्शन को देखेंगे। इंस्ट्रक्शन क्या दिया हुआ है आपको, तो देखिए यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है 12 question to be set, 6 to be answered, 4 from group A and 2 from group B. देखिए यहाँ से आपको 4 क्वेश्चन को ग्रुप ए से आपको देना है और 2 क्वेश्चन को आपको ग्रुप बी से आंसर देना है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखेंगे यहाँ पे ग्रुप ए। ग्रुप ए में आपका कौन सा चैप्टर है जिससे आपको क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे ग्रुप ए में आपका एक ही चैप्टर है ऑप्टिक्स, जिससे आपको टोटल 8 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ओके, तो यहाँ पे आपको स्क्रीन के सामने दिख रहा होगा ग्रुप ए से टोटल ऑप्टिक्स में जितना आपको टॉपिक होंगे वो टोटल आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अपने कॉपी पे इसको लिख सकते हैं। चलिए तो हम अब चलेंगे ग्रुप बी में। तो चलिए हम लोग चलेंगे अपना ग्रुप बी में और देखेंगे उसमें क्या है, आपका चैप्टर क्या है। तो यहाँ आपको ग्रुप बी दिख रहा होगा स्क्रीन पे। ग्रुप बी जो यहाँ पे स्क्रीन पे है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी जो है आपका, इसे आपको टोटल 4 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसमें से आपको 2 क्वेश्चन का आपको आंसर देना है। तो ये आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी जो है, जिसमें जितना भी चैप्टर है टोटल आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा होगा। आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर अपने कॉपी पे लिख सकते हैं और आप इसका तैयारी कर सकते हैं। तो इस प्रकार आपका पेपर 3 का टोटल Syllabus समाप्त होता है। तो आगे हम लोग चलेंगे पेपर 4 पे और देखेंगे उसमें कौन-कौन सा चैप्टर है और क्या-क्या से आपको क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा होगा physics honours paper 4, physics honours paper 4 जो आपका स्क्रीन पे दिख रहा होगा, इसमें भी सेम कंडीशन है। आपका फुल मार्क्स जो है 75 है और टाइम जो आपका है 3 आवर्स यानी कि 3 घंटे हैं। और इसमें भी देखिए यहाँ पर जो इंस्ट्रक्शन है 12 क्वेश्चन आपको यहाँ पे भी पूछे जाएंगे। और यहाँ पे selecting at least 1 from group A, आपको यहाँ पे 1 क्वेश्चन कम से कम ग्रुप ए से आपको सेलेक्ट करना है। At least 2 from each of group B and group C, यानी कि आपको एट लीस्ट यानी 2 question group B and group C से आपको सेलेक्ट करना है। तो चलिए हम लोग चलेंगे ग्रुप ए में और देखेंगे ग्रुप ए में आपका कौन कौन से चैप्टर हैं जिससे आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आपको ग्रुप ए में सबसे फर्स्ट जो चैप्टर आपका है जो है electrostatics and magnetism. Electrostatics and magnetism से आपको टू क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपको एग्जाम में। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स एंड मैग्नेटिज्म में जो आपका टोटल जो आपका टॉपिक है वो आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा यहाँ पे। तो यही आपका टोटल जो टॉपिक है यहाँ पे, ये टोटल टॉपिक जो है आपका है ये आपका ग्रुप ए का है। आप इसको स्क्रीनशॉट लेकर अपने कॉपी पे नोट कर सकते हैं। आगे हम लोग चलेंगे ग्रुप बी में और देखेंगे ग्रुप बी में कौन-कौन से चैप्टर हैं। तो यहाँ पे आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा ग्रुप बी। तो ग्रुप बी में भी आपका एक ही चैप्टर है। यहाँ पर जो आपको दिख रहा है करंट इलेक्ट्रिसिटी। करंट इलेक्ट्रिसिटी है आपका ग्रुप बी में, जिससे आपको फाइव क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। ठीक है, फाइव क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे, जिसमें से आपको दो क्वेश्चन का आंसर देना, कम से कम दो क्वेश्चन का आंसर देना अनिवार्य है। तो आपको जो स्क्रीन पर दिख रहा है ग्रुप बी का जो टोटल जो टॉपिक है करंट इलेक्ट्रिसिटी का, आप इसको स्क्रीनशॉट लेके कॉपी पे नोट कर सकते हैं या फिर वीडियो को पॉज करके इसको आप कॉपी पे नोट्स कर सकते हैं और अपना तैयारी कर सकते हैं। आगे हम लोग चलेंगे ग्रुप सी पे। तो यहाँ पे आपको ग्रुप सी दिख रहा होगा स्क्रीन पे, ग्रुप सी जो है यहाँ पे। तो ग्रुप सी में देखेंगे कौन सा चैप्टर है। तो ग्रुप सी में यहाँ पर दिख रहा होगा आपको मॉडर्न Physics. तो मॉडर्न Physics जो है आपको टोटल इससे फाइव क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और जो इंस्ट्रक्शन में हम लोग देखे थे, इंस्ट्रक्शन में फाइव क्वेश्चन में आपको कम से कम टू क्वेश्चन का देना आंसर अनिवार्य है। तो मॉडर्न Physics में जो भी आपका चैप्टर है वो यहाँ पे स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, आप इसको भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और इसमें और भी जो चैप्टर हैं वो भी हम आपको दिखा दे रहे हैं। और जो चैप्टर है यहाँ पे ये है आपका, ये भी मॉडर्न Physics का ही है, आप इसको भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अपना राइट्स नोट कर सकते हैं, अपने कॉपी पे इसको नोट्स कर सकते हैं और आप अपना इस Syllabus के अनुसार अपना स्टडी को तैयारी कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको हेल्प बुक के तौर पे यहाँ पे university guess paper two physics honours paper four का यहाँ पे दिया हुआ है, आप इसको परचेस कर सकते हैं और आप अपना एक अच्छा नोट्स बनाकर स्टडी कर सकते हैं। तो ये रहा आपका टोटल Syllabus जो Physics Honours Part-2 का है। आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसे ही वीडियो आपको आगे भी मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।